Welcome to the Engineer Ocean Academy. तो डेली कैप्सूल्स एसएससी जेई में हम लोग Shorts में Engineering की तैयारी करते हैं। आइए आज का हमारा जो टॉपिक है वो Tuned Amplifier है। नाम सुन के वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। इसको करना कैसे है, पहले इसका हम सर्किटरी डायग्राम देखते हैं, फिर इसके बारे में मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि ये होता क्या है। ये देखिए, ये पूरी सर्किट आपके सामने आपको दिख पा रही होगी। ये Tuned Amplifier होता है। तो भाई Tuned Amplifier होता क्या है, हमसे तो पूछा जाएगा पेपर में ये होता क्या है। तो आप सीधी सी बात इसको ये याद रखिए कि जो Amplifier, ऐसा Amplifier जो किसी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को, किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को, मान लीजिए कि कोई स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी है, उस फ्रीक्वेंसीज को क्या करता है, अगर उसको एम्पलीफाई कर देता है, उस स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को एम्पलीफाई कर देता है, या आपके नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी को, जो नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी है उसको अगर एम्पलीफाई करता है, तो that is the what Tuned Amplifier. तो उसको हम क्या बोलेंगे, Tuned Amplifier बोलेंगे। आइए जरा इसके बारे में हम जान लेते हैं कि यह है क्या और बारे में और कहाँ कहाँ यूज़ हो जाता है। तो देखिए, ये मोस्टली जो इसके यूजेस के बारे में बात किया जाए तो यूजेस जो इसके हैं, ये इसके यूज़ कहाँ पर किए जाते हैं, ये आपसे क्वेश्चन में, मतलब क्वेश्चन पेपर में पूछा जाएगा। तो ये यूज़ कहाँ पर किया जाता है, तो मोस्टली आपका कहाँ पर यूज़ किया जाता है, एम्प्लीफिकेशन के लिए। किसके एम्प्लीफिकेशन के लिए, जो आपके रेडियो फ्रीक्वेंसीज होती हैं, रेडियो फ्रीक्वेंसीज, उन रेडियो फ्रीक्वेंसी के एम्प्लीफिकेशन के लिए इसका प्रयोग हम करते हैं, इसका यूज़ हम करते हैं। तो कभी भूलेगा नहीं ना आप। चलो, तो Shorts में इसकी हम तैयारी करते हैं और देखते हैं कि आपका क्या है। ये आपका मतलब कि इफिशियंट एक तरीके से Amplifier आप कह सकते हैं कि होता है, बहुत ही अच्छा एफिशिएंट Amplifier, Tuned Amplifier, और बहुत ही प्रसिद्ध है, प्रचलित है, और इसका, अ, कई बार एप्लीकेशंस आपसे पूछा जा सकता है। देखिए यहाँ पर लोड रेजिस्टेंस के इंस्टेंट में मैंने यहाँ पर क्या जोड़ रखा है, मतलब कि सर्किटरी में लोड जहाँ पर जोड़ना चाहिए था वहाँ पर इन्होंने क्या कपल्ड कर रखा है। आपको मैंने गेट की प्रिपरेशन जो स्टूडेंट्स हमसे कर रहे होंगे तो उनको पता होगा, जो डिप्लोमा वाले बीटेक वाले स्टूडेंट्स हैं वो ध्यान देंगे। लोड रेजिस्टेंस की जगह पर हमने क्या रखा है, तो आप देख सकते हैं कि Tuned Amplifier देख, देख रहे हैं ना आप, यहाँ पर ये देखिएगा, ये, ये देखिए, ये, ये, ये वाला सेक्शन आप देख सकते हैं जहाँ से आउटपुट टर्मिनल हमारा लिया जाता है। मैंने इसको सर्कल कर रखा है, तो यहाँ पर सीधे सीधे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर कैसे कनेक्टिविटी इसकी की गई है और कैसे इसके कनेक्शंस किए गए हैं। तो आप यहाँ पर इस चीज़ को देख सकते हो। देखो पैरेलल सर्किट इन कलेक्टर्स, इसको हम कहेंगे पैरेलल सर्किट इन कलेक्टर्स। ये आपका collector terminals, that is the parallel circuits. यहाँ पर देखिएगा नीचे आते हैं पैरेलल सर्किट्स। ये देखिए इस सर्किट्स को आप देख पा रहे हैं क्या, इस सर्किट को आप देख पा रहे हैं, नीचे वाले सर्किट को। पैरेलल सर्किट आपकी है। पैरेलल सर्किट का मतलब ये हुआ कि जो आपका सीई है, ये वाला सीई और ये वाला जो आरई है स्टूडेंट्स, मैं इसको हटा के दिखाऊं, ये दोनों आपके एक तरीके से पैरेलली कनेक्टेड हैं इस वाले ट्रांजिस्टर से। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, अगर अपर वे की बात करूँ, अगर अपर वे की बात करूँ तो ये दोनों एल और सी आपस में पैरेलल कनेक्टेड हैं, आपस में पैरेलल कनेक्टेड हैं। तो आप याद रखिए ट्यून्ड सर्किट, तो ट्यून सर्किट इसमें बनाया गया है। ऑलवेज रिमेंबर दिस लाइन कि जब भी Tuned Amplifier की बात किया जाएगा तो उसमें कोई ना कोई एक ट्यून सर्किट हमारी रहने वाली ज़रूर है। आ रहा है समझ में ना, क्लियर है। तो इसमें ट्यून सर्किट का होना आवश्यक है और यहाँ पर मैंने आउटपुट टर्मिनल ले लिया। अच्छा, मैंने इनपुट कैसे दिया देखिएगा, तो आपका, अ, जो वेरी हाई, देखिएगा इसका अगर इंपिडेंस की बात करें तो इसका इंपिडेंस क्या होता है, वेरी हाई, बहुत ज़्यादा इंपिडेंस होता है रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पर। रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पर बहुत हाई इंपिडेंस होता है। लेकिन अगर रादर देन रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की बात करें, अगर रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी से अलग फ्रीक्वेंसी की बात करें तो इसका इंपिडेंस क्या होता है, लो होता है। आप याद रखिएगा ये पेपर में आपसे पूछा जाएगा। चलिए सर, ठीक है, क्लियर है ना? हाँ, और इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है सेम होती है रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पर एलसी सर्किट के लिए। तो जो एलसी सर्किट है उसकी फ्रीक्वेंसीज आपके रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पर क्या होगी, तो आप कहेंगे सर कि सेम होगी। ये बात भी याद रखने वाली बात है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको बात को याद रखना है। चलिएगा, मैंने इनपुट कुछ यहाँ से दिया, सही बात है, सी इन मैंने यहाँ पर लगा दिया सीरीज में इसके, ठीक है, इनपुट से एक रेजिस्टेंस are to, एक रेजिस्टेंस आर ई, और यहाँ पर एक टर्मिनल मैंने बनाया four junctions, R one R two मैंने कनेक्टेड कर दिया और इसके बेसिस से मैंने ट्रांजिस्टर के इसको मैंने ले जाके कनेक्ट कर दिया, सही है। कलेक्टर बेस इमिटर टर्मिनल्स अगर ट्रांजिस्टर के आप देखें तो एक ट्रांजिस्टर के टर्मिनल पर ऊपर के तरफ आपका ट्यून सर्किट है और नीचे की तरफ आपका सी आर ई और सी पैरेलल में है। ऊपर से स्टूडेंट्स प्लस वी सी सी ये आपका वोल्टता यहाँ पर बना हुआ है, ये आपका कैरी करेगा टोटल। ये आर वन रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंसेस लगाने का मतलब ये इतना सा हुआ कि करंट की वैल्यूज़ को यहाँ पर एलिमिनेट करना, करंट की वैल्यूज़ को वेरिएट कराना, ठीक है। अगर सिग्नल्स आपके मेनी फ्रीक्वेंसीज के प्रेजेंट हैं तो ये आपका स्ट्रांगली एम्पलीफाइड सिग्नल को ही सेलेक्ट करेगा। अगर मान लीजिए कि इनपुट आपने कई सारे फ्रीक्वेंसीज के दे रखे हैं तो कई सारे फ्रीक्वेंसीज में से जो हाई फ्रीक्वेंसी होगी बहुत ज़्यादा, उसी के सिग्नल्स को ये एक्सेप्ट करेगा। क्या करेगा? एक्सेप्ट करेगा, याद रखिएगा। तो ये था आपका Tuned Amplifier. तो कैसा लगा आप एक बार वीडियो में बताएँगे और इसके सर्किट को आप देख लेंगे, सर्किट्स भी आपसे पूछी जाती है। तो इतना ही सा है, जो भी आपसे पूछेगा इतना ही पूछा जाएगा। हाँ, रेडियो रिसीवर्स के लिए बहुत ही यूजफुल होता है, आप ये याद रखेंगे, है ना। हाँ, बस यही है। और किसी भी ब्रॉडकास्टिंग के लिए, ब्रॉडकास्टिंग आपने देखा होगा, किसी भी ब्रॉडकास्टिंग से पार्टिकुलर, अ, सिग्नल को रिसीव करने के लिए इसका हम क्या करते हैं, यूज मतलब कि इस्तेमाल करते हैं, सेलेक्ट करने के लिए। जैसे ब्रॉडकास्टिंग हो रही है, जैसे हमें स्टार प्लस देखना है टीवी पे, तो स्टार प्लस हम सेलेक्ट कर लेंगे, बाकी सारी चीज़ें आपकी क्या हो जाएंगी, रिजेक्ट हो जाएंगी, बस एक ही चैनल्स आपका यहाँ पर मिलने वाला है, समझ रहे हैं ना आप। तो मेनी अदर फ्रीक्वेंसीज प्रेजेंट हैं, तो एक फ्रीक्वेंसी को सेलेक्टिविटीज़ के काम में इसका हम प्रयोग करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको इस 5 मिनट के वीडियो में बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा Tuned Amplifier. तो ऐसे ही आपको बूस्टर डोज कैप्सूल्स मिलते रहेंगे एसएससी जेई और वेरियस जेई एग्जामिनेशंस के लिए, और बाकी आपकी क्लासेस भी चलती रहेंगी। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आने से आपकी क्लासेस नहीं चल पाती हैं, तो नया एक नज़रिया अपनाया गया है, इस नज़रिए को आप लेंगे, अपनाएंगे और अपने प्रिपरेशन को आगे बूस्टअप करेंगे। Thank you, thanks a lot, all the very best, God bless you.